हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA से रिजल्ट की भी अनाउंसमेंट हो चुकी है। देखिए, सिर्फ एडवर्टिजमेंट की जानकारी आपको नहीं मिलती है, अगर कहीं से रिजल्ट या फिर मेरिट लिस्ट भी आती है उसकी जानकारी भी आपको इस चैनल पे मिलती है। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कस्तूरबा गांधी से रिलेटेड कोई भी जानकारी हो उससे आप अपने आप को छूटा हुआ महसूस ना करो, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटे वाला बटन भी दबा लेना है। बाय the way, जिनको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी वो हमारे टेलीग्राम चैनल से हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, हमारे परिवार में शामिल हो सकते हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है। तो चलिए वन बाय वन सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। सबसे पहले फर्स्ट में देखिए, कस्तूरबा गांधी से जो निक-, जो रिजल्ट आया है ना, उसमें सबसे पहले साइंस यानी कि विज्ञान का रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। और मैंने ना कटअप देखा तो मेरे दिमाग के बत्ती जल गई। यहाँ से आप देख लो, एक एक करके मैं सारी चीज़ें दिखाता हूँ। मैं इसलिए हंस रहा हूँ ना कि KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA में भी ऐसे इतने मेधावी लोग आते हैं फॉर्म भरने के लिए, तो कंपटीशन कितना टफ है आप सोच सकते हो। प्रियंका इनका नाम है और इनकी जो परसेंटेज है हाई स्कूल में वो देख लो 87.40, इनके मेरिट लिस्ट में नंबर 1 पे नाम है। इसके अलावा इंटरमीडिएट में इन्होंने कितने परसेंटेज लाए हैं, 66%। ग्रेजुएशन में कितने लाए हैं, 65%। प्रशिक्षण में इनकी जो परसेंटेज है वो 76% है, डीएलएड इन्होंने कर रखा है। और अन्य योग्यता में डीएलएड है ये 91% है। तो कुल मिलाकर बात है कि इन्होंने बहुत सारे रिक्रूटमेंट आई है, लेकिन मतलब वो बोलते हैं ना कि क्या है ये, सेलेक्टेड है या रिजेक्टेड है, तो ये रिजेक्टेड है। अब आप बोलोगे इतने सारे नंबर लाने के बाद भी रिजेक्टेड क्यों है? क्योंकि इन्होंने डीएलएड कर रखा है। डीएलएड वाले की वैलिडिटी यहाँ पे नहीं है। I repeat, DElEd वाले या फिर बीटीसी वाले एलिजिबल नहीं होते हैं, याद रखिएगा इस बात को। आगे देखिए, जो यहाँ पे देखो जो पहला है ना वो है क्या, रिजेक्टेड है। आपको पहले लिस्ट में जिनका नाम है वो सेलेक्टेड नहीं है। दूसरे नंबर पे देखिए जो लिस्ट में नाम है जिनका, वो पहले नंबर पे प्रियंका था, उनका भी रिजेक्टेड है। दूसरे नंबर पे दीप, दीप शिखा है, उनका भी रिजेक्टेड है साइंस में। अब देखिए जो लास्ट तीसरे नंबर पे है चंदना यादव, उनको रिजेक्टेड नहीं किया गया है। उनके परसेंटेज को हम लोग देख लेते हैं। 97 में इनका डेट ऑफ बर्थ है साइंस में। और अब देखिए इनका जो ग्रे, ये जो मैट्रिक में परसेंटेज है वो है 84.57%, इंटर में 89.6%। देख रहे हो परसेंटेज। आगे देख लो ग्रेजुएशन में इनका जो परसेंटेज है वो है 68.44। आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि इन्होंने बहुत ही गंदी इमेज डाल रखी है यहाँ पे। रिजल्ट अपडेट करते हो तो अच्छी सी पीडीएफ बना लेनी चाहिए थी, मुझे ही बोल देते, मैं ही अच्छा पीडीएफ बना देता। खैर कोई बात नहीं। और इनका यहाँ पे सिलेक्टेड हो गया। यहाँ से आप देख लो रिजेक्टेड अगर आप हो तो यहाँ से आप लिस्ट को देख पाओगे। अगर आपके कॉलम में कुछ भी नहीं लिखा है then you are selected. तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। यहाँ से आप जो है साइंस का रिजल्ट देख सकते हो। इसी तरह से गणित शिक्षिका के लिए जो रिजल्ट आई हुई है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। देखिए, पहले और दूसरे नंबर पे रिजेक्टेड नहीं है, यानी कि पहले नंबर पे जो नाम है मैं वो पढ़ने की कोशिश करता हूँ, पता नहीं कोई पांडे है, मैंने इतना ही पढ़ पाया। इन्होंने इतना गंदा पीडीएफ अपलोड करा है, मैं क्या ही बताऊँ। प्रीतिश पाठक दूसरे नंबर पे है और इनकी जो मैट्रिक में परसेंटेज है वो sixty nine point six seven percent है, इंटर में 50.8 परसेंट है, ग्रेजुएशन में 56.78 परसेंटेज है और पोस्ट ग्रेजुएशन जो सॉरी इन्होंने जो बीएड करा है seven point seventy one point four percent है और यहाँ से सी टेट वगैरह की जो परसेंटेज है वो 66 परसेंट है। और यहाँ से देख लीजिए अंतिम वर्ष में गणित नहीं है। देखिए इन्होंने रिमार्क भी दे रखा है, पिता के नाम से जाति प्रमाण पत्र नहीं है, सारी जानकारी दे रखी है कि किनका किस कारण से हटाया गया है। तो यहाँ से आप देख सकते हो बीटीसी वाले को हटा दिया गया है, बीटीसी वाले एलिजिबल नहीं है, पिता के नाम से जाति प्रमाण पत्र नहीं है, आप एलिजिबल नहीं हो पाते हो। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। <coughs> सॉरी, यहाँ से सारी जानकारियाँ आपको मिल जाएगी। अब देखिए गणित के लिए पूर्णकालिक शिक्षिका की जो लिस्ट है वो थोड़ी बड़ी है, लंबी है। आगे देखिए इसी तरह से गणित शिक्षिका की फिर से आपको दिखेगी लंबी। अब देखिए हिंदी शिक्षिका के लिए जो है फाइनली रिजल्ट जो है वो कहाँ तक आई हुई है। तो देखिए अमिता त्रिपाठी और इनको सेलेक्ट किया गया है और इनके परसेंटेज जो हैं हिंदी में वो देख लीजिए। मैट्रिक में इनका हाई स्कूल में जो था sixty four point three three percent, intermediate sixty seven percent, graduation में fifty seven point six percent और प्रशिक्षित यानी कि बीएड वगैरह <clears throat> बीएड वगैरह जो इन्होंने कर रखा है उनकी परसेंटेज यहाँ से आप देख पाओगे sixty point seven one percent और सी टेट में या फिर यूपी टेट जो भी इन्होंने दे रखा है वो 91 जो है इन्होंने नंबर लाया था। इनको सेलेक्ट किया गया है हिंदी शिक्षिका के तौर पर। आगे देखिए हिंदी के लिए और भी है, ये लिस्ट आपको टेलीग्राम पे मैं अवेलेबल करा दूंगा और वहाँ से आप जो है लिस्ट को देख पाओगे। कंप्यूटर शिक्षिका के लिए देखिए यहाँ से आप देख पाओगे मधुलिका मिश्रा का सिलेक्शन हुआ है और वेट ये रिजेक्टेड है, सॉरी यहाँ से आप देख लो इन्होंने बीटीसी का रखा है इसलिए इनको रिजेक्ट किया गया है। तीसरे नंबर और चौथे नंबर को सेलेक्ट कर रखा है। तीसरे नंबर पे है कौन? अर्चना मिश्र और चौथे नंबर पे हैं अर्पणा यादव। इन दोनों का सिलेक्शन यहाँ पे हो चुका है और इनके परसेंटेज को हम लोग देख लेते हैं ताकि आपको आइडिया लग सके कि आपको कितने परसेंटेज पे जॉब लग जाएगी। 51% आया हुआ है इनका हाई स्कूल में और 71.83 आया है अपर्णा यादव का हाई स्कूल में। और इसी तरह से आगे भी देख लेते हैं इंटरमीडिएट में इनका क्या परसेंटेज था। इंटरमीडिएट में fifty point fifty five point eight zero percent. तो ये कंप्यूटर शिक्षिका, आर्ट एंड क्राफ्ट और संगीत के लिए भी देखिए लिस्ट जारी कर दी गई है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि ये लिस्ट जारी हो चुकी है और वन बाय वन सारे जगहों से लिस्ट की जानकारी आपको मिलते रहेगी हमारे चैनल पे। मैं आपको बता दूं, ये देख लो, यहाँ से आप देख पाओगे कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सिद्धार्थ नगर से ये जो है प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। 25 मार्च 2023 को एप्लीकेशन की आखिरी डेट थी।
हिंदुस्तान, अमर उजाला, दैनिक जागरण में जो है प्रकाशित की गई थी विज्ञापन। और अब जो है finally Siddharthnagar dot N I C dot in पर जाकर आप जो है देख सकते हो रिजल्ट को। अब देखिए इन्होंने बता रखा है कि कोई आपत्ति है तो उन्नीस पाँच तक आप मिल सकते हो, जो कि डेट खत्म हो चुकी है। और अब जिन्होंने लिफाफा भेजा था ना, अब उनको कॉलिंग वगैरह जानी शुरू होगी, लिफाफा से उनको जो है बता दिया जाएगा। लिफाफा पे जो टिकट आप लोगों ने चिपकाया था ना, अब आपको जो है ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा कि आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अलग अलग जगहों से जैसे ही रिजल्ट आता है मैं आपके सामने रिजल्ट लेकर हाजिर हो जाऊंगा। नीचे कमेंट सेक्शन में आपको अपने ज़िले और डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है। मैं बार बार कह रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम लिख देना है ताकि वहाँ की रिजल्ट या फिर वहाँ से रिक्रूटमेंट आती है उसकी जानकारी आपको मैं दे पाऊँ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक साझा करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन दबा देना है आपको और वीडियो को लाइक करके जाना है। Thank you so much.